हेलो दोस्तों, good morning guys, welcome back to my new vlog. आज फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप गाड़ी चलाना आज ना तो कल आप सीख ही लेंगे, एक दिन ना एक दिन आपको गाड़ी चलाना सीख ही जाएंगे। और गाड़ी जो ऑलरेडी सीख चुके हैं या फिर चला रहे हैं या फिर ऑलरेडी ड्राइव कर चुके हैं, करना सीख रहे हैं, उन सभी के लिए आज का इंपॉर्टेंट वीडियो है। सेफ्टी रिलेटेड बात करने वाला हूँ आज के इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे कि कौन से ऐसे सेफ्टी रिलेटेड जो पॉइंट्स होते हैं उनको भी बहुत ज़रूरी है आपको जानना, क्योंकि इस सेफ्टी रिलेटेड में आपकी भी सेफ्टी, आपकी गाड़ी की भी सेफ्टी और आपके आसपास चलने वालों की भी सेफ्टी के बारे में आपको जान लेना चाहिए। ऐसे हम आज सेफ्टी फीचर, सेफ्टी की बात करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा लॉस उठाना पड़ सकता है। और लॉस आपकी लापरवाही होती है और लापरवाही या फिर आप अवॉइड करते हैं, नाइन्टी परसेंट जो ड्राइवर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को अवॉइड करते हैं या फिर इग्नोर करते हैं। तो आज के वीडियो इसी के ऊपर है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना है, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो दोस्तों आज गाड़ी आप चलाना सीख रहे हैं, आज नहीं तो कल आप चलाना सीख जाएंगे। सीखने के साथ साथ आपको सेफ्टी फीचर्स के बारे में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आज के वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल के लिए कुछ वीडियो आपको दिखाऊंगा, उसके अंदर आपको नोटिस करना है कि जो भी अवॉइड वाली जो गलतियां होती हैं, इग्नोर करने वाली जो गलतियां होती हैं, जो लापरवाही करने वाली जो गलतियां होती हैं, उनको आप कैसे सुधार सकते हो और उससे आप कैसे बच सकते हो। प्रैक्टिकल में भी आपको लास्ट में वीडियो में बताऊंगा कि आपको इस चीज़ से कैसे बचना है। और एक मिनट का काम है, आप इस जो भी मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा ना, आप देख के चौंक जाएंगे। चौंकने के बाद आप सोचेंगे ये रियल में नाइन्टी परसेंट ड्राइवर ऐसे हैं जो कि इस चीज़ को अवॉइड करते हैं, इग्नोर करते हैं, लापरवाही करते हैं। इस लापरवाही की वजह से आपको पूरी ज़िंदगी शायद पछताना भी पड़ सकते हैं और इसका पूरी ज़िंदगी भर अफसोस भी उठाना पड़ सकता है। तो दोस्तों मैं आपको पहली वीडियो यहाँ पर आपको लगा रहा हूँ। यहाँ पर आप छोटी सी क्लिप देखिए। यहाँ पर एक गाड़ी है और पीछे रिवर्स मार दिया बिना देखे बिना सोचे समझे, और पीछे एक बच्ची बैठी हुई है और बच्ची के ऊपर पूरी गाड़ी चढ़ ऊपर से क्रॉस हो जाती है, नीचे बच्ची दब जाती है। वो जो भी पब्लिक्स होती है वहाँ पर पूरी गाड़ी को उठा के बच्ची को बाहर निकाला जाता है। एक छोटी सी लापरवाही है, अगर इस चीज़ को आप जान लेंगे, समझ लेंगे कि इससे कैसे बचना होता है, और एक मिनट का काम है, जबकि आप गाड़ी पे सीटने से सीट पे गाड़ी की ड्राइव सीट पे सीट पे बैठने से पहले आप इस चीज़ से बच सकते हैं। दूसरी एक वीडियो यहाँ पे मैं आपको लगा रहा हूँ, वो भी आप सोच लीजिए, दमज समझ लीजिए और इसको नोटिस करिए।
कि एक सोसाइटी एरिया है, वहाँ पर एक मैडम उल्टी साइड पे दिशा की साइड में खड़ी हुई हैं और आजू बाजू में बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं और फुटबॉल खेलने के साथ साथ एक बच्चे की जो मतलब आगे की साइड आ जाता है, गाड़ी वैगनार है और मैडम पीछे से पूरी घूम के ड्राइवर सीट पे बैठ के गाड़ी को स्टार्ट मार देती हैं और बच्चे की जो प्रॉब्लम है ना, उसके शूज़ का जो फीता होता है ना, वो खुल जाता है और बच्चा बैठने के बाद अपना शूज़ का फीता बाँध रहा होता है। बच्चे को नहीं मालूम होता है कि यहाँ पे जो गाड़ी खड़ी है वो निकलने वाली है क्या नहीं है। पूरी की पूरी गाड़ी उसके ऊपर क्रॉस होके चली जाती है और बाद में वो उठ के फिर वापस अपनी टीम के साथ खेलने लगता है। तो एक छोटी सी लापरवाही है ये, लेकिन आपको पूरी ज़िंदगी अफसोस करा सकती है। तीसरी वीडियो में आपको दिखाऊंगा, यहाँ पर भी वही सेम टू सेम है, इसको भी आप नोटिस करना। दो बच्चियाँ हैं, खेल रही हैं अपनी सोसाइटी के अंदर और एक बच्ची रोड पे थोड़ा सा आ जाती है, एक बाजू में से पड़ोस में जो भी हो सोसाइटी है, वहाँ पर सीधा बंदा ड्राइवर जो भी है, ओनर हो, कार ओनर हो, एनीवे ये सब गलतियाँ करते ही हैं अक्सर। और इस गलती करने की वजह से वो सीधा रिवर्स मार देता है और वो बच्ची के ऊपर पूरी गाड़ी निकल जाती है। ये सारी चीज़ें मैं आपको जो वीडियो के अंदर दिखा रहा हूँ, एक एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ, ताकि आप इन गलतियों से करने से पहले ही आप बच जाएँ। और जो काम होता है ना, इसको पूरा अवॉइड करने का जो भी है, आप इसको अवॉइड नहीं कर पाएंगे और एक मिनट में अंदर आपको दो फायदे हो जाएंगे। अगर आप इस सारी गलतियों से बचने के लिए अगर आप एक मिनट देते हैं ना, तो एक मिनट के लिए आप दो गलतियां करने से बच सकते हैं, दो परेशानियों से आपको ये परेशानियों से आपसे क्लियर ही हो जाएगी। जो लास्ट वाली वीडियो है मैं आपको दिखा रहा हूँ, अक्सर जो फैमिली मेम्बर होते हैं जो मुझे क्वेश्चन करते हैं, फैमिली मेम्बर अगर कहीं भी जा रहे हैं, हम अगर ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो बातें बहुत सारी हैं, पॉइंट्स बहुत सारे हैं जिनको आपको बहुत ज़्यादा ख्याल में रखना पड़ता है। यहाँ पर मैं जो वीडियो लगा रहा हूँ लास्ट, वो आप देख लीजिए। एक विंडो ओपन है, फैमिली है, बच्चे हैं, बच्चा सीधा विंडो की ओपन होने की वजह से सीधा बच्चा बाहर निकल जाता है, रोड पे गिर जाता है वो साइड, ठीक है। क्यों? क्योंकि विंडो गाड़ी की खुली हुई थी। आजकल सभी गाड़ियों के अंदर चिल्ड लॉक, ग्लास लॉक, सारी चीज़ें फैसिलिटी होती हैं, फिर भी लोग इस चीज़ को इग्नोर करते हैं, अवॉइड करते हैं और या फिर यह समझ लीजिए सबसे बड़ी लापरवाही करते हैं। मुझे पीछे कुछ टाइम से कुछ कमेंट आए थे कि भाई आसिफ भाई, ये जो फैमिली के साथ जो हाईवे ट्रैवलिंग होती है उसको फीचर्स मतलब किस पॉइंट पे सबसे ज़्यादा फोकस करना होता है। पॉइंट तो अनलिमिटेड है, आप इसके बारे में सोच ही नहीं सकते कि कितने पॉइंट है, हमको किन किन पॉइंट्स पे सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होता है। तो ये जो पॉइंट मैंने वीडियो के थ्रू आपको एग्जाम्पल के लिए बताए हैं, अगर आपको इन जो भी पॉइंट सेफ्टी रिलेटेड हैं, इसमें सारे बच्चे ही मैंने दिखाए हैं और अक्सर 90% जो ड्राइवर हैं वो ये गलतियां करते हैं।
अब गलतियाँ कौन सी होती है वो मैं आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा, क्योंकि इस गलती से बचने का कौन सा रास्ता है। एक मिनट के अंदर आप इस जो अवॉइड करने वाली जो लापरवाही होती है ना, उससे आप एक मिनट के अंदर अपने दो फायदे निकाल सकते हैं। एक तो फ़ायदा ये है कि आपको इस जो गलती हुई है ना, इस जो लापरवाही है, इससे आपको बचा जा सकता है। दूसरा पॉइंट ये है कि आप अपनी गाड़ी को जो कि जैसे हमारा गर्मी है, टायर पंचर हो जाता है तो आपकी हालत ख़राब हो जाती है, पसीना हो जाता है। अगर गर्मी के अंदर टायर पंचर हो जाए आपकी गाड़ी का और बिना देखे आप रोड पर गाड़ी डाल दें तो उससे आपका क्या सिचुएशन निकलती है और कितना बड़ा प्रॉब्लम होती है, उसके बारे में भी आप जान सकते हैं। तो एक वीडियो बनाने का मकसद मेरा आज का इतना था कि आपको सेफ्टी रिलेटेड मेरे पास कई सारे कमेंट थे कि जो मेन पॉइंट सेफ्टी रिलेटेड होता है रिवर्स मारने में सोसाइटी के अंदर या फिर कहीं भी आपकी गाड़ी पार्किंग खड़ी है तो आपको सबसे पहले किस चीज़ का फोकस करना होगा, किस पॉइंट पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना होगा। एक मिनट की एक मिनट से आधे सेकंड की या बीस सेकंड की हमारी जो फॉर्मेलिटी होती है ना, उसको हम करना भूल जाते हैं और इसको अवॉइड कर देते हैं और या फिर लापरवाही कर देते हैं। हमसे एक धुन में, मन में हम अपनी आ, मस्त मजी मस्त मौज मस्ती में बिजी रहते हैं और बिजी रहने की वजह से हमसे ये गलतियां हो जाती हैं और अवॉइड करने की वजह से एक लापरवाही हो जाती है। इसको मैं एक लापरवाही कहूँगा और एक अवॉइड करने की कहूँगा, क्योंकि मैंने देखा है अक्सर 90% ड्राइवर इस चीज़ को फॉर्मेलिटी को पूरा नहीं करते। देखिए, कोई भी काम कर रहे हैं ना आप, कोई भी काम कर लीजिए, बिजनेस कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, आपके ऊपर ना एक टर्म एंड कंडीशंस होती है और जो बंदा टर्म एंड कंडीशंस को क्लियरली फाइनली एक्सेप्ट नहीं करता है ना, वो ज़िंदगी में कभी सक्सेस नहीं होता है। किसी भी चीज़ को रिलेटेड आप ले लीजिए, अगर आपका खुद का बिजनेस है ना तो भी आपको एक टर्म एंड कंडीशन बनानी होगी और टर्म एंड कंडीशन उसको एक्सेप्ट करनी होगी। तो किसी भी चीज़ रिलेटेड ना कंपनी की ही कोई टर्म एंड कंडीशंस नहीं होती है, कोई एप्लीकेशन की टर्म एंड कंडीशन नहीं होती है, आपकी अपनी खुद की भी एक टर्म एंड कंडीशन बनानी होती है, एक रूटीन बनाना होता है जिसको आप क्योंकि डेली करने वाले और डेली करने के साथ साथ आपको उसके ऊपर फोकस करना पड़ता है। और जहाँ पर आपने टर्म एंड कंडीशन को इग्नोर किया उस तरीके के आपके पास ये हादसे होते। तो चलो मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ जो कि लोग अक्सर ये गलती से कैसे बचना है, और ये गलती बहुत बड़ी है, शायद आपको पूरी ज़िंदगी भर अफसोस करना पड़ सकता है। अगर मेरी बात कुछ गलत लग रही है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वहीं से मेरे से कहीं पर भी, मुझसे कहीं पर भी वीडियो के अंदर कभी भी कोई गलती, खामी, कोई भूल चूक होती है तो मुझे कमेंट करके भी आप ज़रूर बताएंगे। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल आपको इस गलती से बचने का राज बताता हूं कि इस गलती से आप, इस लापरवाही से, इस अवॉइड करने वाली गलती से आप कैसे बच सकते हैं।
देखिए, माना हमारी गाड़ी कोई पार्किंग एरिया में खड़ी हुई है, बेसमेंट है सर, सोसाइटी की पार्किंग एरिया कहीं भी है। बहरहाल मेरी जो गाड़ी खड़ी है ना वो परफेक्टली कंडीशन में खड़ी हुई है, क्योंकि मैं कोई भी साइड से अगर आ रहा हूँ तो मुझे ज़्यादातर है ना एक साइड पे ही देखने को मिलता है, हम दोनों साइडों पे नहीं देख पाते। तो माना हम अगर इधर साइड से मैं निकला, मेरे घर है या पार्किंग में कहीं से भी निकला, तो मैं सीधा कहाँ जाऊँगा, मेरी ड्राइवर सीट पे। तो ड्राइवर सीट पे जाने के लिए सीधा हम जाते हैं ना, सीधा हम ड्राइवर की साइड पे जाते हैं और अपना डोर ओपन करके, सीधा हम अपना डोर ओपन करके अपनी गाड़ी में अंदर जा करके, अंदर जा करके सीधा बैठ सकते हैं। ठीक है, गाड़ी को स्टार्ट किया, चल दी है, यही करते हैं। लेकिन ये सबसे बड़ी भूल होती है। एक मिनट आपको निकालना है, क्या करना है आपको, सिंपल तरीका मैं आपको बताऊं। कोई भी साइड से आ रहे हैं आप, कोई भी साइड से आप आ रहे हैं अपनी गाड़ी पे, तो सबसे पहले आपको ध्यान में रखना है, आपको चारों बाजू में ना अपनी गाड़ी का राउंड अप मारना है। जब राउंड अप मारना है ना तो आपको अपने जो व्हील होते हैं ना उनके ऊपर भी फोकस करना है। कहीं हमारी जो गाड़ी है ना उसका व्हील जो एयर प्रेशर है कम है क्या पंचर है कुछ, वो भी देख सकते हैं, और आसपास का माहौल भी आप देख सकते हैं। मतलब हमने जैसे ही राउंड मारा तो हम चारों व्हील देख सकते हैं कि हमारा जो एयर प्रेशर है टायर का वो परफेक्ट है, कोई कोई टायर हमारा पंचर है क्या नहीं है वो भी चेक कर सकते हैं, और गाड़ी के आसपास का माहौल भी देख सकते हैं। ठीक है, चारों गाड़ी के आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको टोटली ये चीज जान लेना है, चारों गाड़ी के आप फ्रंट व्हील सब कुछ देख सकते हैं। एक राउंड मारने के पूरी गाड़ी का आपको सेटअप निकल जाएगा। फिर हमें क्या करना है, हमें अगर रिवर्स मारनी है तो हमें आसपास का माहौल देख लेना है कि हमारे आसपास में कोई बच्चे या फिर कोई एनिमल्स बर्ड वगैरह आजू बाजू में तो कोई नहीं है। अगर जैसे काफ़ी चीज़ें आपने देखी होगी, कुछ एनिमल्स वगैरह होते हैं तो वो गाड़ी के नीचे आ जाते हैं, कुछ बर्ड्स होते हैं, कुछ बीमार होते हैं तो वो भी गाड़ी के आसपास आ जाते हैं। आपको अपने आसपास के माहौल को जज कर लेना है, देख लेना है कि कोई बच्चे है अगर तो हैं, वो कितना उनका डिस्टेंस है वो चेक कर लेना है, ताकि आपको एनी वे टाइम का भी इस इस परेशानी से आपको जूझना ना पड़े और इससे आप बच सकते हैं। तो एक मेन पॉइंट यही है, जिससे आप चारों व्हील भी चेक कर सकते हैं कि गाड़ी के अंदर आसपास में आपका कोई भी माहौल अगर आपको दिख रहा है तो आप उसको देख सकते हो। तो दोस्तों आपको ये एक मिनट के लिए काम करना है, सिर्फ अपनी गाड़ी का चारों बाजू से आपको राउंड अप मारना है। राउंड मारने के साथ साथ आपको जो भी फ्रंट है आपके व्हील के टायरों वाले, आगे के दो टायर, पीछे के दो टायर, चारों टायरों पे आपको एक नज़र मार लेनी है, ताकि आपको एक चीज़ से और बेनिफिट मिले। जबकि कोई गाड़ी आपका टायर एयर प्रेशर उसका कम है या फिर पंचर है, वो चीज़ भी आप देख सकते हैं और उसको समझ सकते हैं। अगर है तो तुरंत आप कर लेंगे, लेकिन आपने गाड़ी स्टार्ट की और बाहर रोड पे पहुंच गए तो वहाँ पर आपकी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा आपको परेशानी होगी वो चीज़ से। तो एक काम से एक मिनट निकालने के लिए आपको गाड़ी का राउंड अप मारने के साथ एक मिनट लेना है और एक मिनट के अंदर आप आगे का, पीछे का, बैक साइड का, आपका आजू बाजू का डिस्टेंस, कोई के बच्चे नहीं है खेल रहे हैं, कोई बच्चे हैं तो वो कितना डिस्टेंस में है, वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं सिर्फ एक मिनट के अंदर। तो एक मिनट के अंदर आपको कितना बेनिफिट मिलने वाला है और आज के इस वीडियो से आप क्या सीखने वाले हैं वो भी कमेंट करके बताना। तो नेक्स्ट मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।